चाइनीज मनी लॉन्ड्रिंग ग्लोबल है, जो आपराधिक संगठनों का समर्थन करती है और इसके पीछे चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का हाथ है। आपका स्वागत है। मैं chris chappell हूँ। चीन मनी लॉन्ड्रिंग का वैश्विक केंद्र है। आप में से जो स्कोर रखते हैं, उनके लिए चीन जातीय नरसंहार, अंग निकालने, राजनीतिक अपहरण और यातना के लिए एक वैश्विक केंद्र भी है। इस बिंदु पर मुझे लगता है कि वे कानून तोड़ना इतना पसंद करते हैं कि वे शायद खेल के प्यार के लिए जाय वॉकिंग के लिए एक वैश्विक केंद्र भी हैं। लेकिन जब उनके मनी लॉन्ड्रिंग की बात आती है तो वे वास्तव में अभिनव होते हैं। अलग अलग बदलाव बेहद भ्रमित करने वाले और पेचीदा हैं। और वो बात है, कुछ मायनों में ये चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के लिए एक समस्या है। चीन के कई अमीर देश से भागना चाहते हैं। ये भारी मात्रा में पूंजी उड़ान को बढ़ावा देता है, जो तब होता है जब अमीर अपने पैसे को चीन से बाहर ले जाते हैं। वे अपनी नकदी विदेशों में संपत्ति और संपत्तियों में लगाना चाहते हैं ताकि जरूरत पड़ने पर उनके लिए चीन से बाहर निकलना आसान हो जाए। क्योंकि चीन जातीय नरसंहार, अंग हड़पने, राजनीतिक अपहरण और यातना के लिए एक वैश्विक केंद्र है। वर्षों से चीनी शासन उन चीनी नागरिकों पर चुन चुनकर नकेल कसता रहा है जो चीनी कानूनों से बचने की कोशिश करते हैं। वे कानून आमतौर पर उन्हें एक वर्ष में चीनी युआन में पचास हजार डॉलर से अधिक विदेशी मुद्रा में परिवर्तित करने से रोकते हैं। यदि आप अकेले सुर्खियाँ देखेंगे तो आपको विश्वास हो सकता है कि चीन सिर्फ नियमों को लागू करना चाहता है और गंदे पैसे को साफ करना चाहता है। लेकिन चीन चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के अधीन रहता है और गंदे पैसे की सांस लेता है। और वो डिजाइन द्वारा है। वे जिस पैसे से सांस लेते हैं वो उस हवा से भी ज्यादा गंदा है जिसमें वे सांस लेते हैं। और वो कुछ कह रहा है। मनी लॉन्ड्रिंग के इन प्रतिबंधों की सतह के नीचे कुछ भ्रष्ट मनी लॉन्ड्रिंग करने वालों को बाहर निकालने के लिए शक्ति संघर्ष है, जबकि दूसरों को रखते हैं। क्योंकि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी मनी लॉन्ड्रिंग पर आँख मूंदने को तैयार है अगर वो उनकी मदद करे। वास्तव में ccp इसे प्रोत्साहित कर रही है। उदाहरण के तौर पर चीन के शीर्ष बैंकों से आगे नहीं देखें। चीन के राज्य के स्वामित्व वाले बैंक की तरह फ्रांसीसी अधिकारियों ने बैंक ऑफ चाइना पर मनी लॉन्ड्रिंग विरोधी कानूनों का पालन नहीं करने का आरोप लगाया। ऐसा इसलिए है क्योंकि 2012 और 2014 के बीच यूरोपीय करों का भुगतान किए बिना लाखों यूरो बैंक ऑफ चाइना के खातों में भेजे जाने पर उन्होंने कुछ नहीं किया। लेकिन bank of China money laundering की रिपोर्ट ही नहीं करता है। ये अन्य चीनी बैंकों के साथ अपराधियों के साथ सक्रिय रूप से सहयोग करता है।
2015 में italy ने बैंक ऑफ China के मिलान शाखा प्रबंधकों पर जालसाजी, वेश्यावृत्ति, श्रम शोषण और कर चोरी से धन की तस्करी में उनकी संलिप्तता के लिए मुकदमा चलाने की मांग की, या जिसे ccp मंगलवार कहती है। ये केवल कुछ लालची बदमाश कर्मचारी नहीं हैं जो अपना काम कर रहे हैं, क्योंकि चीनी शासन ने वास्तव में italy की मनी लॉन्ड्रिंग जांच को बाधित किया और फिर भी दावा किया कि चीनी अधिकारियों को मामले के बारे में कुछ नहीं पता था। कहानी के पश्चिमी मीडिया कवरेज के जवाब में चीनी राज्य द्वारा संचालित मीडिया द ग्लोबल टाइम्स ने मंदारिन में लिखा कि द बैंक ऑफ China के पास इतालवी पुलिस के साथ सहयोग करने का कोई दायित्व नहीं है। इसी तरह की एक घटना स्पेन में सरकारी स्वामित्व वाले औद्योगिक और वाणिज्यिक बैंक ऑफ China के साथ भी हुई, जिसे आईसीबीसी के नाम से जाना जाता है। स्पेन के अधिकारियों ने आईसीबीसी में चार कर्मचारियों को पकड़ा जो चीनी आपराधिक संगठनों सहित ग्राहकों के लिए करोड़ों यूरो की लॉन्ड्रिंग में मदद कर रहे थे। बैंक स्वयं बहुत सहयोगी नहीं था। स्पेनिश अभियोजकों के अनुसार मनी लॉन्ड्रिंग पर नकेल कसने के बजाय बैंक ने जानबूझकर अपने ग्राहकों के बारे में भ्रामक जानकारी देकर जांच में बाधा डाली। स्पेन के अधिकारियों द्वारा बैंक के भ्रष्टाचार में और अधिक ताक झांक किए जाने से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी परेशान हो गई थी, जिसके अच्छे कारण थे। बैंक के यूरोपीय संचालन में जांच इतनी ऊपर चली गई कि मैरिड में चीन के शीर्ष अधिकारी ने स्पेन के अधिकारियों पर जांच समाप्त करने के लिए दबाव डाला, ये चेतावनी देते हुए कि ऐसा करने में विफलता आर्थिक संबंधों को नुकसान पहुंचाएगी। यह ऐसा है जैसे अगर आपके बॉयफ्रेंड ने आपको बताया कि अगर आप उसके कॉलर पर लिपस्टिक लगाती हैं तो यह आपके रिश्ते को नुकसान पहुंचाएगा। वो बड़ा लाल झंडा है। चीन का सरकारी स्वामित्व वाला कृषि बैंक भी भ्रष्ट मनी लॉन्ड्रिंग का दोषी है। new york में राज्य के वित्तीय सेवा विभाग ने पाया कि बैंक ने मनी लॉन्ड्रिंग विरोधी कानूनों का उल्लंघन किया और संदिग्ध वित्तीय लेनदेन को छुपाया। बैंक की कुछ संदिग्ध प्रथाओं में स्विफ्ट के माध्यम से कोडित संदेशों का उपयोग करना शामिल है, अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग लेनदेन के लिए उपयोग की जाने वाली वित्तीय संचार प्रणाली। उन कोडेड संदेशों ने उन संस्थाओं की मदद की जो अमेरिकी प्रतिबंधों के अधीन हैं, और बैंक ने संदिग्ध गतिविधियों के बारे में चेतावनी देने वाले अनुपालन अधिकारियों को चुप करा दिया। हाँ, यह निश्चित रूप से चीन जैसा लगता है। एक देश के लिए जो अपराध का मुकाबला करने की परवाह करने का दावा करता है, वो हमेशा कार्रवाई करना पसंद करता है। यह ऐसा होगा जैसे ऐश कैचम ने कहा कि वो पोकेमॉन फाइटिंग लीग को रोकना चाहते हैं। आप सचमुच इसके चैंपियन हैं, दोस्त। लेकिन चीन केवल अधिक संपत्ति हासिल करने के लिए धन शोधन नहीं कर रहा है। यह इसे पश्चिम को सक्रिय रूप से कमजोर करने के लिए एक उपकरण के रूप में उपयोग कर रहा है। मैं आपको बताऊंगा कि ब्रेक के बाद कैसे। वापसी पर स्वागत है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी राज्य के स्वामित्व वाले चीनी बैंकों को विदेशों में मनी लॉन्ड्रिंग की सुविधा देने और आलोचना के खिलाफ उनका बचाव करने की अनुमति दे रही है। लेकिन एक अलग तरह का मनी लॉन्ड्रिंग भी है, एक जिसमें भूमिगत चीनी बैंक शामिल हैं। इनमें से कुछ मनी लॉन्ड्रिंग योजनाओं में मैक्सिकन ड्रग कार्टेल सहित आपराधिक संगठन शामिल हैं। अपराध में ccp इतनी अच्छी है कि वे ग्रह के दूसरी ओर अपराध में मदद कर रहे हैं।
ईमानदारी से यह एक तरह का प्रेरक होगा यदि यह नहीं होता, आप जानते हैं। अपराध। चीनी बैंकिंग ऐप्स के लिए धन्यवाद, जो अमेरिका और अन्य देशों के दायरे से बाहर हैं, चीनी संगठित अपराध ने Mexican ड्रग कार्टल्स के लिए मनी लॉन्ड्रिंग पर कब्जा कर लिया है, जो mexico में दवा बिक्री के मुनाफे को स्थानांतरित करने के लिए एक अधिक कुशल प्रणाली प्रदान करता है। इससे कार्टेलों के लिए शुद्ध लाभ में वृद्धि हुई है और उन्हें अपने कार्यों का विस्तार करने का अधिकार मिला है। इसमें से बहुत कुछ ट्रेड आधारित मनी लॉन्ड्रिंग के माध्यम से किया जाता है। इसका सार यह है कि डीलर ड्रग कैश को चीनी मर्केंडाइज में परिवर्तित करते हैं, जो अक्सर सस्ते सामान से अधिक होता है, या तो सीधे चीनी विक्रेताओं से या अमेरिकी आयातकों के माध्यम से। इसके बाद cartel को जहाँ कहीं भी धन की आवश्यकता होती है, वहाँ भेज दिया जाता है। एक बार बेचने के बाद आय बैंक हो जाती है। दुनिया के महान निर्यातक के रूप में चीन के व्यापक प्रभाव के लिए धन्यवाद, चीनी निर्माताओं और फ्रेट फॉरवर्डर्स की मदद से व्यापार आधारित मनी लॉन्ड्रिंग को बड़े शिपमेंट में आसानी से छिपाया जा सकता है। इसलिए पैसे बचाने की कोशिश में सस्ते चीनी सामान खरीदने वाले लोग Mexican ड्रग कार्टेल का समर्थन करते हैं। पूर्व अमेरिकी ट्रेजरी अन्वेषक जॉन कसारा के अनुसार, ये चीन की भूमिगत बैंकिंग प्रणाली से जुड़ा हुआ है, जो पारंपरिक बैंकिंग संस्थानों को दरकिनार कर देता है। cartel पर चीन का इतना प्रभाव है कि भूमिगत चीनी बैंक अब लैटिन अमेरिका में लगभग सभी नाको मनी को संभाल रहे हैं। हम नहीं जानते कि ये भूमिगत बैंक कितने व्यापक हैं, लेकिन ये बड़े पैमाने पर हैं। उदाहरण के लिए, italy में रोम, फ्लोरेंस और अन्य शहरों में शाखाओं वाले एक गुप्त बैंक की जाँच चल रही है, जो सालाना दो बिलियन यूरो तक का शोधन करने और चीनी राज्य के स्वामित्व वाले बैंकों के खातों में पैसा भेजने में सक्षम है। सभी साक्ष्य इंगित करते हैं कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी धन शोधनकर्ताओं के साथ सक्रिय रूप से काम कर रही है। कनाडा इसका एक और प्रमुख उदाहरण है। विशेष रूप से वैंकूवर क्षेत्र में, जो चीनी नकदी द्वारा संचालित मनी लॉन्ड्रिंग का पर्याय बन गया है। शायद इसलिए कि कनाडा में छोटी मात्रा में नकदी को लोनी और टूनी कहा जाता है, और पैसे से चिंतित होना असंभव है जो लगता है कि यह बग्स बनी द्वारा उपयोग किया जाता है। खोजी पत्रकार सैम कूपर के अनुसार, वही आदमी जिसने कनाडा के चुनावों में चीनी प्रभाव संचालन पर प्रकाश डालने में मदद की, ccp में सम्मानित अधिकारी कुलीन, अंतर्राष्ट्रीय एशियाई गिरोहों के संचालक और मालिक हैं। और वे इस प्रक्रिया में कनाडा के अधिकारियों को भ्रष्ट कर रहे हैं। यदि ग्रह पर कहीं भी अपराध है तो इस बात की पूरी संभावना है कि ccp उसका समर्थन कर रही है। ccp अपराध के फैरेल विलियम्स की तरह है। उन्होंने पिछले कुछ दशकों में सब कुछ बनाने में मदद की। खतरनाक मनी लॉन्ड्रर्स के साथ कम्युनिस्ट पार्टी के ब्रोमांस के कई उदाहरण हैं। इसका एक उदाहरण कनाडाई नागरिक असची लोप है, जिसे एशिया के मोस्ट वांटेड ड्रग बॉस के रूप में जाना जाता था। वो द कंपनी के रूप में जाने जाने वाले एक अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थों की तस्करी सिंडिकेट का नेता था, जिसे रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस और कनाडाई सुरक्षा खुफिया सेवा दोनों जानते हैं कि चीनी राज्य पुलिस और खुफिया एजेंसियों से जुड़ा है। australia में चेन संगठन है, ये बहुत स्पष्ट है कि यह ccp के कितने करीब है। इसकी सेवाओं का उपयोग मकाओ जुआ खेलने वाले एल्विन चाओ द्वारा किया गया था, जो अब चीन में 18 साल की जेल का सामना कर रहा है।
एक प्रमुख चीनी असंतुष्ट के अनुसार, चाओ एक सफ़ेद दस्ताने या बैगमैन थे और पूर्व नेता और मृतक टॉड जियांग जैमिन से जुड़े पार्टी के शीर्ष अधिकारियों के लिए मकाओ की संपत्ति थी। चेन ऑर्गेनाइजेशन पर एक वेश्यालय के मालिक और कथित मनी लॉन्ड्रर साइमन पैन को पैसे ट्रांसफ़र करने का भी संदेह है, जो चीनी नेता xi jinping के चचेरे भाई मिंग चाई के बिज़नेस पार्टनर हैं। यहाँ एक पैटर्न देख रहे हो? पुलिस और खुफिया एजेंसियाँ ज़रूर करती हैं। विशेष रूप से चीनी वाले, क्योंकि वे इसमें शामिल हैं। पिछले पाँच वर्षों में राज्य और संघीय पुलिस एजेंसियों ने australia में संगठित अपराध के लिए चीनी सरकार के साथ संबंधों के आंकड़ों को लगातार जोड़ा है। ये सब एक चेतावनी होनी चाहिए कि चीन एक ऐसा देश नहीं है जिस पर हमें मनी लॉन्ड्रिंग का मुकाबला करने के लिए भरोसा करना चाहिए। ये कम्युनिस्ट पार्टी के अभिजात वर्ग के लिए दूसरा रास्ता देखेगा और अन्य देशों में भ्रष्टाचार को बढ़ावा देगा। इससे भी बदतर, ये drugs, अवैध हथियारों के सौदे, मानव तस्करी और यहाँ तक कि आतंकवाद से लेकर हर चीज़ में शामिल छायादार नेटवर्क में पैसा लगाएगा। और संभवतः भी जे वॉकिंग, सिर्फ़ खेल के प्यार के लिए। और यह शो दर्शकों के सपोर्ट की वजह से संभव हो पाया है। इसलिए क्राउडफंडिंग वेबसाइट पैट्रन या अनन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लोकल के माध्यम से बिना सेंसर किए चीन का समर्थन करने वाले मेरे अद्भुत प्रशंसकों के लिए धन्यवाद के रूप में मैं आपके एक प्रश्न का उत्तर दूँगा। स्टेट चिम पट्रियन पर पूछता है, क्या ccp ने कभी दावा किया है या संकेत दिया है कि नागरिकता की परवाह किए बिना सभी चीनी लोग उनके हैं? मुझे पता है कि चीन सभी पांडा का मालिक है, लेकिन क्या ये कभी पूरे जातीय समूह तक गया है? अच्छा प्रश्न। ccp अधिकांश अन्य सरकारों की तरह नहीं है। वे पहले चीनी लोगों को जाति के आधार पर देखते हैं, किसी प्रकार की कानूनी स्थिति से नहीं। वे हान जातीय समूह के लोगों को श्रेष्ठ मानते हैं। वे अन्य जातीय समूहों, जैसे तिब्बतियों और उइगरों को हीन दृष्टि से देखते हैं। लेकिन वे अभी भी ccp के हैं। और कोई भी जातीय चीनी लोग जो दूसरे देशों में रहते हैं, नागरिकता की परवाह किए बिना भी ccp से संबंधित हैं। वे इसे स्पष्ट रूप से नहीं कहते हैं, लेकिन वे निश्चित रूप से इसे पसंद करते हैं। ccp के संयुक्त मोर्चा कार्य विभाग के प्रमुख मिशनों में से एक इन चीनी लोगों को शामिल करना है। भले ही वे दूसरी या तीसरी पीढ़ी के चीनी हों। इस मिशन में चीनी डायस्पोरा की गतिविधियों की निगरानी करना और विदेशों में स्थित असंतुष्टों को शांत करना शामिल है। ccp को प्रवासी चीनी पर नियंत्रण बनाए रखने की आवश्यकता है, क्योंकि चीनी लोग जो मुक्त देशों में रहते हैं और स्वतंत्र रूप से बोल सकते हैं, ccp की आलोचना कर सकते हैं। और पर्याप्त संगठित आलोचना ccp के पतन का कारण बन सकती है। इसलिए मूल रूप से ccp सभी जातीय चीनी लोगों को पांडा की तरह मानती है कि वे चीन से संबंधित हैं और वास्तव में उन्हें पिंजरों में रखा जाना चाहिए। आपके प्रश्न और आपके समर्थन के लिए धन्यवाद, स्टेटेड चिम्प, और बाकी सभी को धन्यवाद जो पैट्रन के माध्यम से बिना सेंसर के चीन का समर्थन करते हैं। पट्रियन में हमसे जुड़ें और प्रति एपिसोड एक डॉलर या उससे अधिक का योगदान दें।
शो में आपके सवालों के जवाब देने सहित आपको बहुत सारे शानदार भत्ते मिलेंगे। Patreon.com slash China uncensored देखें। एक बार फिर मैं chris chappell हूँ। China Uncensored देखने के लिए धन्यवाद।